जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 5th August 2021 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे, जो UPSC, STATE PCS या किसी भी वनडे एग्जाम के Prelims, Mains और Interview तीनों ही पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और वीडियो को निश्चित तौर पर लाइक कर दें। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ मुझे आपके साथ डिस्कस करना और जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो यह है, स्कूली शिक्षा भरेगी नई उड़ान। इसको डिटेल में आप लोग पढ़ सकते हैं। इसमें क्या किया गया है कि समग्र शिक्षा योजना को 5 साल के लिए जारी रखने पे मोहर लगाया गया। देखो यहाँ पे है, समग्र शिक्षा अभियान को 5 साल के लिए जारी रखने पे मोहर लगाया गया है। सभी कस्तूरबा गांधी विद्यालयों को 12वीं तक किया जाएगा और मौजूदा सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में स्ट्रीम के बजाय नए विषय जोड़े जाएंगे। देखो समग्र शिक्षा अभियान जो है 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी और बेसिकली 3 प्रोविज़न इसमें किया गया था। एक तो किया गया था सर्व शिक्षा अभियान को रेगुलेट करने का प्रोविज़न था इसमें, दूसरा था राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान को रेगुलेट करने का प्रोविज़न था और तीसरा था टीचर एजुकेशन। ये तीनों ही कॉन्सेप्ट को मिलाकर, तीनों ही योजना को मिलाकर के समग्र शिक्षा अभियान 2018 में लाया गया था, जिसको सरकार अभी आने वाले 5 साल में और इसको जारी रखेगी। सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि नई शिक्षा नीति जो सरकार लाई थी उसको सरकार रेगुलेट करना चाह रही है और उसको रेगुलेट करने के लिए ये सब प्लान है। यहाँ पे दिख सकता है आपको कि समग्र शिक्षा अभियान यहाँ पे दिया हुआ 1 अप्रैल 2021 से लेकर के 31 मार्च 2026 तक प्रभावी रहेगा, यानी 5 साल के लिए इसको रेगुलेट किया जा रहा है और कुछ नई चीज़ें समग्र शिक्षा अभियान के दौरान या उसमें जोड़ी गई है। यहाँ पे आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा, इस डिटेल को एक बार देख सकते हैं, एक बार पढ़ सकते हैं। जैसे दूर दराज के छात्र क्षेत्रों से स्कूल आने वाले बच्चों को सालाना 6000 रुपये का ट्रांसपोर्ट भत्ता दिया जाएगा। इसके दायरे में फिलहाल सेकेंडरी तक के बच्चे होंगे जहां स्कूल नहीं है। उसी तरह से यहाँ पे दिया हुआ है प्रत्येक स्कूल के बच्चों को अब साल में 10 घंटे का इंटर्नशिप कोर्स दिया जाएगा। जैसा कि आपको पता है नई शिक्षा नीति में क्या किया गया है कि क्लास 6 से ही वोकेशनल ट्रेनिंग दिया जा रहा है। वोकेशनल ट्रेनिंग मतलब होता है इंटर्नशिप कोर्स दिया जा रहा है जो आपके इंटरेस्ट में है, जो आपके रुचि में है। आपको पेंटिंग सीखना है, पेंटिंग सीख सकते हैं, आपको कुछ भी सीखना है जो आपका इंटरेस्ट में है, बढ़ई का काम सीखना है, आ, कुछ स्किल्स का काम सीखना है तो वो आप सीख सकते हैं, जो आपको विशेष रूप से ट्रेनिंग दिया जाएगा क्लास 6 के माध्यम से ही। तो प्रत्येक स्कूल में एक साल में 10 घंटे का इंटर्नशिप कोर्स होगा। ये धीरे-धीरे जो है नई शिक्षा नीति को रेगुलेट करने के लिए सरकार काम कर रही है। इसी तरह से रानी लक्ष्मीबाई आत्मरक्षा प्रशिक्षण में लड़कियों को छठी से सेल्फ डिफेंस का प्रशिक्षण दिया जाएगा। सभी बालिका छात्रावासों में सैनिटरी पैड वेंडिंग मशीन लगाई जाएगी और राष्ट्रीय स्तर पर किसी खेल में यदि किसी स्कूल के दो बच्चे चयनित होते हैं तो उनमें पच्चीस हज़ार रुपये ज़्यादा वित्तीय मदद दिया जाएगा। तो राष्ट्रीय खेल को भी प्रोत्साहित करने के लिए सरकार काम कर रही है। देख रहे हैं जिस तरह से वर्तमान में हमारी कंडीशन काफ़ी ख़राब चल रही है ओलंपिक में, और बिहार की कंडीशन और ख़राब है। बिहार से एक भी छात्र, एक भी स्टूडेंट, एक भी बच्चे जो है ओलंपिक के लिए नहीं चुने गए थे। तो निश्चित तौर पे एक अच्छा कदम है यह, इसको एक बार आप लोग देख सकते हैं पूरा। देखो पेगारस को लेकर के डेली चर्चा हो रहा है, तो डेली आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, बस निजता के अधिकार को जाकर के देख लेना। और पेगारस का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, पेगारस स्पाईवेयर का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। डेली हम इस पर डिस्कस करते हैं, इसलिए डेली इसको डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दिल्ली एयर पोल्यूशन, चूँकि दिल्ली देश की राष्ट्रीय राजधानी है और दिल्ली एयर पोल्यूशन पे आज मैं डिटेल से आपके साथ डिस्कस करूंगा। दिल्ली एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए सरकार एक अध्यादेश लाई थी। उस अध्यादेश का नाम है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और संलग्न क्षेत्र में वायु वायु गुणवत्ता प्रबंध के लिए आयोग अध्यादेश 2021, यानी वायु प्रबंधन आयोग अध्यादेश 2021 सरकार जो लेकर आई थी, अध्यादेश लेकर आई थी। और इस अध्यादेश को अब बिल के माध्यम से इसको कन्वर्ट किया जा रहा है, यानी अब इसको एक्ट बनाया जाएगा। तो डिटेल से हम एनालिसिस करते हैं राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों का एयर पोल्यूशन का क्या कारण है, उसका क्या समाधान हो सकता है, और ये जो नई आयोग बनी है इस आयोग का बेसिकली क्या कॉन्सेप्ट है। देखो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा air quality index A Q I लगातार यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है और अब तो एयर STATE PCS भी क्वेश्चन पूछता है एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में। एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंतर्गत आठ कंपोनेंट होते हैं। आठों कंपोनेंट के बारे में आपको पता होना चाहिए। P M ten, P M two point five, N O two यानी नाइट्रस ऑक्साइड, सी ओ यानी carbon monoxide, sulphur dioxide, ozone, N H three यानी अमोनिया, पी वी यानी लेड। ये आठ कंपोनेंट अगर एयर में मौजूद हो तो उसके आधार पे एयर क्वालिटी इंडेक्स को मेजर किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो यूपीएससी अक्सर आपको फंसा सकती है, और यूपीएससी ने ऐसा ट्रैप भी फंसाया था कि एयर क्वालिटी इंडेक्स के तहत कहीं भी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं आता, कार्बन डाइऑक्साइड को मेजर नहीं किया जाता है एयर क्वालिटी इंडेक्स के तहत। अब देखो एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर जीरो से फिफ्टी हो तो अच्छा माना जाता है, बहुत अच्छा माना जाता है। मिनिमम इम्पैक्ट सेटिस्फैक्ट्री 51 से 100 के बीच में हो, मॉडरेट पॉल्यूटेड माना जाता है 101 से 200 के बीच में, पुअर माना जाता है 201 से 300 के बीच में, वेरी पुअर माना जाता है 301 से लेकर के 400 के बीच में, सीवियर माना जाता है 401 से लेकर 500 के बीच में। आज जाकर के अपने सिटी का आप सर्च करना एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या है, और हमें भी कमेंट सेक्शन में लिखना है कि आप किस किस सिटी में रहते हैं और आपके सिटी का एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या है, नेट पे आपको मिल जाएगा डाटा।
अब दिल्ली के एयर पोल्यूशन का कारण क्या है? सबसे पहला कारण तो पराली जलाना है। दिल्ली के एयर पोल्यूशन का 46% रीजन पराली जलाने के कारण पोल्यूशन होता है। दिल्ली में हज़ारों फैक्ट्री है जहाँ पे कोयला आज भी इस्तेमाल होता है, जो दिल्ली के एयर पोल्यूशन का बहुत बड़ा कारण है। वाहन का पोल्यूशन, जो गाड़ी चलाते हैं, जो व्हीकल चलता है, उसका जो पोल्यूशन होता है वो भी दिल्ली एयर पोल्यूशन का एक कारण है। दिल्ली की भौगोलिक स्थिति भी दिल्ली के पोल्यूशन का कारण है। मसलन मुंबई में आपको इतना पोल्यूशन नहीं मिलेगा क्योंकि समुद्र के किनारे है। दिल्ली जो है सेंटर में है, बीच में है, तो ये भी एक कारण है कि दिल्ली के एयर पोल्यूशन का। एग्रो क्लाइमेट जोन, भारत में 15 एग्रो क्लाइमेट जोन है। एग्रो क्लाइमेट जोन के अनुसार कृषि नहीं होना भी दिल्ली के एयर पोल्यूशन का कारण है। कैसे है? जैसे कि आपको पंजाब के क्षेत्र है, वहाँ के क्षेत्र में धान वगैरह के लायक क्लाइमेट नहीं है, वहाँ गेहूँ हो सकता है लेकिन धान नहीं होना चाहिए बाकायदा, लेकिन वहाँ पे धान की खेती हो रही है। तो एग्रो क्लाइमेट जोन के अनुसार खेती नहीं होने के कारण भी दिल्ली एयर पोल्यूशन होता है। देखो डब्ल्यू एच ओ का एक रिपोर्ट है कि प्रत्येक वर्ष बयालीस लाख लोगों की मृत्यु होती है एयर पोल्यूशन के कारण, जिसमें 17 लाख लोगों की मृत्यु इंडिया से होती है। तो एयर पोल्यूशन काफ़ी सीवियर कंडीशन है। एक और रिपोर्ट है, एग्जैक्ट रिपोर्ट का नाम मैं भूल रहा हूँ, लेकिन उसमें कहा गया है कि प्रत्येक 8 में से 1 लोगों की मौत इंडिया में जो होती है वो एयर पोल्यूशन के कारण होती है। तो एयर पोल्यूशन काफ़ी सीवियर कंडीशन में भारत में। अब देखो इसका सॉल्यूशन क्या है। पहला सॉल्यूशन तो हैप्पी सीडर मशीन है। पराली <clears throat> जलाने की, जो पराली जलाया जाता है उसको रोकने के लिए हैप्पी सीडर मशीन है। इसमें सरकार अनुदान दे रही है, 50% से अधिक अनुदान है। दिल्ली सरकार ने वाहनों के पोल्यूशन को रोकने के लिए ऑड इवेंट पॉलिसी लाई थी, जो इसका एक समाधान कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी की इस्तेमाल, वायु, वायु एक तरह से एयर फिल्ट्रेशन है, तो इसका इस्तेमाल किया जा सकता है दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए। जैसे टावर होता है, इस तरह का टावर होता है, और ये टावर क्या करता है कि जो एयर पोल्यूशन होता है उसको सोख लेने का काम करता है, तो उसी को वायु कहा गया। इसी तरह से ग्रैप रणनीति, ये भी दिल्ली के एयर पोल्यूशन का एक बहुत बड़ा कारण है, इसके बारे में मैं नीचे बताऊंगा। इलेक्ट्रॉनिक्स व्हीकल दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोक सकता है। जिस तरह से इलेक्ट्रॉनिक्स व्हीकल की शुरुआत दिल्ली में हो चुकी है, सीएनजी बस की ऑलरेडी दिल्ली में चल रहा है, सीएनजी गाड़ी चल रही है। बिहार में भी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि पटना में 50 सीएनजी गाड़ी शुरुआत हो चुकी है, तो ये भी एयर पोल्यूशन को रोकने का कारण है। सबसे इंपॉर्टेंट कारण में से एक है वेस्ट टू एनर्जी। किस तरह से हम कचरा को एनर्जी में बदल दें, कचरा को ऊर्जा में बदल दें, कचरा में हम मूल्य क्रिएट कर दें, तो ये भी दिल्ली के एयर पोल्यूशन का रोकने का एक कारण है। बिहेवियर चेंज, व्यवहार परिवर्तन भी से माध्यम से भी दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोका जा सकता है। आर्टिफिशियल रेन्स का लगातार यूज होता है। जब दिल्ली में एयर पोल्यूशन काफ़ी बढ़ जाती है, खास करके दीपावली के समय में, जब दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स 2000 क्रॉस कर जाता है, वैसे कंडीशन में आर्टिफिशियल रेन करवाया जाता है, कृत्रिम रूप से बारिश करवाया जाता है। स्मोक टावर, जो वायु मैंने ऊपर बताया था यहाँ पे, इसी का एक रूप है स्मॉग टावर। कुछ जगह दिल्ली में स्मॉग टावर लगाया गया है जो क्या करता है, स्मॉग को सोख लेने का काम करता है। यानी जो वातावरण में मौजूद होते हैं P M ten, P M two point five, nitrous oxide, sulphur dioxide, इसको सोख लेने का काम करता है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जस्टिस लोकुर की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई है जो पराली पर नज़र रखेगी। ये भी दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोकने का कारण है। और अभी जो मैं चर्चा करने वाला हूँ इस बिल में जो दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोकने का काम करेगी, वो एक समिति है जिसके बारे में मैं डिटेल से डिटेल से नीचे डिस्कस करूँगा। देखो, इस समिति से पहले आपको ये जानो कि दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोकने की जिम्मेदारी जो है ईपीसीए को थी, यानी पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण प्राधिकरण, यानी EPCA, environment pollution prevention and control authority, इसको थी। 1998 में जो है इसकी स्थापना किया गया था इस समिति का द्वारा, और 1998 से लेकर के 2020 तक ये समिति काम कर रही थी। लेकिन 2020 तक ये समिति ने अपना काम ढंग से नहीं किया, दिल्ली के एयर पॉल्यूशन को रोकने में नाकाम हुई। और यही जो ईपीसीए है यही क्या करती थी, ग्रेडेड एक्शन रिस्पांस प्लान लागू करती थी, ग्रैप रणनीति लागू करती थी। ग्रैप रणनीति में क्या होता था कि वाहनों के पोल्यूशन को रोका जाता था, जहाँ पे कोयले का इस्तेमाल होता था जिस इंडस्ट्रीज़ में वहाँ पर रोका जाता था। ये सारा का सारा काम होता था ग्रैप रणनीति के तहत। तो चूंकि ये कमेटी जो है असक्षम रही है, इसलिए 22 साल इस पुरानी इस कमेटी को 19 अक्टूबर 2020 को समाप्त कर दिया गया और इसके जगह 18 सदस्यीय समिति बना दिया गया, जो बाद में 21 सदस्यीय समिति बन गई। अब देखो, इस समिति का नाम है वायु गुणवत्ता प्रबंध आयोग। ये एक समिति बनी थी, इसके लिए एक अध्यादेश आया था और इस अध्यादेश को बिल के माध्यम से अब इसको एक्ट बना दिया जाएगा और ये परमानेंट बॉडी बन जाएगी, जिसका काम होगा दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोकना। अब देखो, ये केंद्र मंत्रालयों के प्रतिनिधि के अलावा पांच राज्य, दिल्ली के एयर पोल्यूशन का जो रीजन है वो पांच राज्य से संबंधित है, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और दिल्ली। ये पांचों राज्यों के प्रतिनिधि से बात करेंगे, साथ ही साथ केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी से बात करेंगे। इसरो, दिल्ली के एयर पोल्यूशन को रोकने का एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी इसरो के पास भी है। इसके अलावा नीति आयोग, प्रदूषण विशेषज्ञ, संस्थानों और गैर सरकारी संस्थानों के प्रतिनिधि को शामिल किया जाएगा इस आयोग में। इस आयोग के पास ये शक्ति होगी कि दिल्ली और इसके आसपास के वायु प्रदूषण की समस्या का निपटान करने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाएंगे, दिशा निर्देश देंगे, आवश्यकता पड़ी तो शिकायत भी दर्ज करेंगे। ये पांचों राज्य को समन्वय करने का काम करेगा, यानी साथ लेकर चलने का काम करेगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें जो जुर्माने का प्रावधान है, वो जुर्माने का प्रावधान है पाँच वर्ष की सज़ा, या एक करोड़ रुपए का जुर्माना, या दोनों, या तो पाँच वर्ष की सज़ा आपको मिल सकता है या एक करोड़ रुपए का जुर्माना मिल सकता है, या दोनों ही आपको दिया जा सकता है अगर आप इसके प्रावधान का उल्लंघन करते हैं तो। तो कोशिश किया है मैंने कि दिल्ली एयर पोल्यूशन के माध्यम से जो समिति बनी है, इस समिति का डिटेल से डिस्कस किया जाए और साथ ही साथ दिल्ली एयर पोल्यूशन का रीजन और उसका जो सॉल्यूशन है उसके कॉन्सेप्ट पे मैंने आपके साथ डिटेल से डिस्कस किया। देखो, कल भी हमने डिस्कस किया था राज्यों को फिर राज्य फिर कर सकेंगे ओबीसी जातियों की पहचान। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि राज्य ओबीसी के पहचान नहीं कर पाएगी, इसको लेकर के सरकार एक बिल लेकर आ रही है और इसके माध्यम से राज्य फिर एक बार ओबीसी की पहचान कर पाएगी। दक्षिणी चीन सागर में संयुक्त राष्ट्र के नियमों का पालन पे भारत का जोर। तो ये जो है एलेवेंथ ईस्ट एशिया समिट का आयोजन किया गया है और उस समिट में हमारे देश के विदेश मंत्री ने बोलते हुए कहा है कि दक्षिण चीन सागर में संयुक्त राष्ट्र के नियमों का पालन होना चाहिए। स्पष्ट तौर पे उनका इशारा था चीन की तरफ, क्योंकि दक्षिण चीन सागर को अपना पूरा क्षेत्र मानता है कौन, तो चाइना मानता है। दक्षिण चीन सागर में फिलीपींस, वियतनाम, मलेशिया आदि देशों के अधिकारों का स्पष्ट तौर पर उल्लंघन करता है चीन। तो इसको लेकर के भारत ने कहा है कि नियमों का पालन होना चाहिए। तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है इसके बैकग्राउंड में, सबसे पहले आप जाकर समझो कि ईस्ट एशिया समिट की शुरुआत कब से हुई। देखो, ईस्ट एशिया समिट जो है अठारह देशों के द्वारा संचालित एक वैश्विक मंच है, जिसका काम है कि क्षेत्रीय शांति, सुरक्षा और समृद्धि को कायम करना। ईस्ट एशिया समिट को आम क्षेत्रीय राजनीति, सुरक्षा और आर्थिक मुद्दों पर सामरिक वार्ता तथा सहयोग के लिए एक मंच के रूप में विकसित किया गया है। यानी आपस का कोई मुद्दा होगा तो उसको सॉल्व करने का कोशिश करेगा। इसमें आसियान के दस देश हैं, साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया, चीन, भारत, जापान, दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड, रूस और अमेरिका, टोटल मिला के अठारह कंट्री हैं। दस आसियान के देश हो गए, ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, भारत, कोरिया, न्यूजीलैंड, रूस और अमेरिका इसके अन्य सदस्य हो गए। ईस्ट एशिया समिट जो है आम क्षेत्रीय विषय, राजनीति, सुरक्षा, आर्थिक मुद्दे, इसको लेकर के डिस्कस करने का काम करते हैं। तो बेसिक कॉन्सेप्ट यही है। अब देखो, यहाँ पे एक बस पॉइंट मैं डिस्कस करूंगा, हालांकि ये काफ़ी पुराना टॉपिक है, नागरिकता कानून में किसी और संशोधन का प्रस्ताव नहीं। चूँकि बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपके साथ इसलिए डिस्कस करूंगा कि नागरिकता संशोधन जब आया था तो सुप्रीम कोर्ट ने एक सख्त टिप्पणी किया था। चूँकि नागरिकता संशोधन के खिलाफ कुछ लोग आंदोलन कर रहे थे, कुछ उसके पक्ष में आंदोलन कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने एक सख्त टिप्पणी किया था कि नागरिकता कानून संशोधन कानून जो है उसके चाहे समर्थन में आप आंदोलन कर रहे हैं चाहे विरोध में आंदोलन कर रहे हैं, दोनों ही कंडीशन में 90% लोगों को यह पता नहीं था कि नागरिकता संशोधन कानून आखिर है क्या। तो मेरा कहना है कि आप विरोध करें या पक्ष में रहें, दोनों ही कंडीशन में पहले आपको जानकारी होना चाहिए कि आखिर किस चीज़ का आप विरोध कर रहे हैं या किस चीज़ का आप समर्थन कर रहे हैं। देखो, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में आया, ये 1955 में संशोधन करता है। नागरिकता संशोधन अधिनियम 1955 जो मेन कानून हमारे पास है उसमें ये संशोधन करता है। इसमें जो बेसिक प्रावधान किया गया, सबसे इम्पॉर्टेंट और बेसिक प्रावधान जो किया गया वो यह किया गया कि 31 दिसंबर 2014, ये कट ऑफ डेट याद रखो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 31 दिसंबर 2014 से पहले जो व्यक्ति भारत आ चुके हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के जो व्यक्ति गैर मुस्लिम व्यक्ति, खास करके हिंदू हो गया, सिख हो गया, बौद्ध हो गया, जैन हो गया, पारसी हो गया और ईसाई हो गया, ये छः कम्युनिटी की बात किया गया था। 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आ चुके हैं, वो नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकता है, यानी उसको नागरिकता मिल सकता है। अब आप पूछोगे कि क्या एक व्यक्ति जो 2015 में भारत आया, क्या नागरिकता संशोधन अधिनियम सी ए 2019 का लाभ उसको मिलेगा? तो बिल्कुल नहीं मिलेगा। क्या 2016 में आया, 2020 में आया है, गैर मुस्लिम व्यक्ति जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से 2017, 18 या 19 या 20 या 2015 में भी आया है, क्या उसको लाभ मिलेगा इसका? तो बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो लाभ का क्या आधार है? देखो, लाभ का कुछ विशेष आधार नहीं है, सिंपल आधार है। एक व्यक्ति चाहे वो पाकिस्तान से हो या विश्व के किसी भी देश से हो, किसी भी कम्युनिटी का, मुस्लिम ही क्यों ना हो, अगर वो भारत में 11 वर्ष रह चुका है और प्लस एक वर्ष से लगातार भारत में रह रहा है, यानी पिछले 12 वर्ष से वो भारत में रह रहा है, तो उसे भारत की नागरिकता मिल सकती है। इसका सबसे करेंट एग्जाम्पल है अदनान सामी, जो पाकिस्तान के एक सिंगर है, मुस्लिम सिंगर है, और उसको भारत की नागरिकता दिया गया क्योंकि वो 12 वर्ष से अधिक से भारत में रह रहे थे। इसमें क्या किया गया, सीए में प्रोविजन क्या किया गया है कि फाइव प्लस वन कर दिया गया, यानी पिछले छः वर्ष से, पाँच वर्ष भारत में रह चुके हैं और पिछले एक वर्ष से भारत में लगातार रह रहे हैं, पिछले छः वर्ष से आप भारत में रह रहे हैं तो आपको नागरिकता मिलेगी। यानी जो नागरिकता अधिनियम 1955 में 12 वर्ष में आप भारत में रहते तब आपको नागरिकता मिलती, सीए में क्या किया गया कि आप छः वर्ष भारत में रह चुके हैं तो आपको नागरिकता मिल जाएगी। लेकिन छः वर्ष का जो समय है वो 31 दिसंबर 2014 से पहले होना चाहिए। 31 दिसंबर 2014 से पहले आप भारत आ चुके तभी आप नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें तीन देश पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान को शामिल किया गया, छः कम्युनिटी को शामिल किया गया, छः धर्म के लोगों को शामिल किया गया है, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई। मुस्लिम को क्यों शामिल नहीं किया गया है? क्योंकि ये तीनों ही देश में, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, तीनों ही देश में मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है।
धर्म के आधार पे वहाँ पे जो है भेदभाव होता है, धर्म के आधार पे वहाँ पे जो है अत्याचार होता है। तो इसलिए ये छः कम्युनिटी जिस पे उन देशों में अत्याचार होता है उसको भारत में नागरिकता मिलेगी। ये संशोधन किया गया था नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, इसका प्लस माइनस क्या पॉइंट है, सकारात्मक और नकारात्मक क्या पॉइंट है, ये मैं बाद में डिस्कस करूंगा, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। कट ऑफ डेट 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आ चुके हैं, उसी को इसका फ़ायदा मिलेगा। देखो ये मेंस वगैरह लिखने के लिए काफ़ी काम आ सकता है कि निचली अधीनस्थ अदालतों में 3.93 करोड़ से ज़्यादा मुकदमे लंबित हैं, तो ये आपको काम दे सकता है। राष्ट्रीय न्यायिक डाटा ग्रिड पे 30 जुलाई तक की सूचना के आधार पे 3.93 करोड़ लंबित मामले हैं निचली अदालतों में। तो इसलिए जब न्यायपालिका के आलोचना लिखना है तो आप इसको लिख सकते हैं कि 3.93 करोड़ काफ़ी बड़ा नंबर है, इतना मैटर अभी तक लंबित है। देखो सीबीआई के पूर्व निदेशक आलोक वर्मा पे लटकी तलवार, तो यहाँ पे न्यूज़ से अधिक इंपॉर्टेंट है सीबीआई। सीबीआई के बारे में बेसिक मैं डिस्कस कर देता हूँ। कई सारे लोगों को लगता है कि सीबीआई गृह मंत्रालय के तहत आता है, सीबीआई होम मिनिस्ट्री के तहत आता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहले तो ये याद रखना ना, सीबीआई आता है कार्मिक पेंशन और लोक शिकायत मंत्रालय के तहत, राइट। दूसरा है कि CBI is neither constitutional body nor statutory body. CBI ना तो संवैधानिक संस्था है और ना ही सांविधिक संस्था है। संवैधानिक संस्था नहीं है इसका मतलब कि संविधान में इसका कहीं भी जिक्र नहीं है, और सांविधिक संस्था नहीं है इसका मतलब क्या है कि संसद के किसी एक्ट के माध्यम से इसका निर्माण नहीं किया गया। तो सीबीआई का कार्यपालिका आदेश के माध्यम से सीबीआई का निर्माण किया गया है, और सीबीआई को जो शक्ति प्राप्त है, सीबीआई जो जांच करती है वो करती है दिल्ली स्पेशल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट 1946 के माध्यम से सीबीआई जांच करती है। सीबीआई का गठन 1963 में किया गया था। गंभीर अपराध, उच्च पदों पर भ्रष्टाचार, गंभीर धोखाधड़ी, ठगी, गबन, सामाजिक अपराध के अन्वेषण के लिए किया गया था। और सीबीआई इंटरपोल के सहयोगी के रूप में काम करती है, यानी इंटरपोल को कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए सीबीआई पे, सीबीआई से, तो इंडिया से कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए इंटरपोल को तो सीबीआई को कंसल्ट करेगी। इसी तरह से सीबीआई को कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए विश्व से तो वो इंटरपोल से कंसल्ट करेगी। तो इंटरपोल के सहयोगी के रूप में भारत में सीबीआई काम करता है। तो ये बेसिक जानकारी है जो होना चाहिए। इसके अलावा भी सीबीआई को लेकर के कई मुद्दे हैं जो बाद में मैं डिस्कस कर दूंगा।
देखो इसको लेकर के कल भी हमने डिस्कस किया था कि एमएसएमई और बैंकों को दिवालिया कानून से फायदा। दिवालिया कानून जो आया था IBC, insolvency and bankruptcy code 2016 में आया था। अब इसको जो क्या किया जा रहा है कि नया कानून लाया जा रहा है, मतलब इसको परिवर्तित किया जा रहा है। Insolvency and bankruptcy amendment act 2021 लाया जाएगा, जिसमें एमएसएमई और बैंकों में जो दिवालिया होगी उसको लेकर के फायदा होगा। तो देखते हैं उसका एग्जैक्ट प्रोविजन क्या है, लेकिन आईबीसी के बारे में आपको बेसिकली पता होना चाहिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चीनी उद्योग पे गन्ना संकट गहराने के आसार। देखो चीनी उद्योग को आपको समझना होगा। एक चीनी उद्योग जब भी आप देखोगे तो एक यहाँ पे वर्ड आएगा, उचित व लाभकारी मूल्य। उचित व लाभकारी मूल्य, ये वर्ड अक्सर आता है चीनी उद्योग को लेकर के। तो इसको इंग्लिश में कहा जाता है एफ आर पी। अब देखो ये मूल्य क्या है, उचित और लाभकारी मूल्य क्या है कि चीनी मिलें जिस मूल्य पे किसानों से गन्ना खरीदती है, चीनी मिलें जो है वो गन्ना किसे खरीदती हैं, किसानों से खरीदती हैं, और जिस मूल्य में किसानों से खरीदती है उसे ही कहा जाता है उचित और लाभप्रद मूल्य। इसका निर्धारण किया जाता है सीपीसीबी के द्वारा, commission of agriculture cost price, CPCB के द्वारा इसका सिफारिश किया जाता है, और इस सिफारिश के आधार पर इसको तय किया जाता है cabinet committee on economic affair CCEA के द्वारा इसको तय किया जाता है। अब देखो यहाँ पे आपको दो तीन बातें समझनी होगी। इशू क्या है? इशू ये है कि सीसीए जो है एफआरए तय करती है, उचित और लाभकारी मूल्य तय करती हैं, और ये पैसा दे देती है स्टेट गवर्नमेंट को। स्टेट गवर्नमेंट का एक बॉडी है स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव प्राइस। ये क्या करती है कि एफआरए जो केंद्र सरकार ने पैसा दिया उससे क्या करती है कि कुछ बोनस डाल देती है, कुछ एक्स्ट्रा पैसा दे देती है, और वो दे देती है शुगर मिल को। शुगर मिल मालिक क्या करता है, उस पैसा को दे देता है किसानों को। यानी जो बोनस होता है इस बोनस को लेकर के लगातार इशू होते रहता है। <clears throat> एक तो एफआरए को लेकर के इशू होता है, उचित और लाभकारी मूल्य को लेकर के कि केंद्र सरकार कितना मूल्य तय करेगी, और राज्य सरकार क्या करता है, बोनस को लेकर के राज्य सरकार में इशू होते रहता है। जैसे अभी उत्तर प्रदेश में इलेक्शन होने वाला है तो अभी क्या करेगा उत्तर प्रदेश सरकार, बोनस को बढ़ा देगा, यानी जो गन्ना मिल को है उसको अधिक फायदा फायदा होगा, उसको अधिक लाभ होगा, और उसका लाभ जो है फाइनली होगा फार्मर को, किसानों को लाभ होगा। लेकिन जब चुनाव का समय नहीं रहता है तब ये जो है बोनस कम कर देता है।
दूसरा यह है कि शुगर मिल मालिक का पॉलिटिकल लॉबी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। कई सारे पॉलिटिकल जो आपको केंद्र में मंत्री वगैरह दिखेंगे, सेंटर वगैरह में या स्टेट में मंत्री दिखेंगे, उसका अपना गन्ना मिल होता है, तो उसका लॉबी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तीसरा फैक्ट है कि पानी की खपत सत्तर परसेंट कृषि पानी का इस्तेमाल गन्ना और धान की खेती में होता है। यानी जो एग्रीकल्चर में पानी का यूज होता है उसमें सबसे अधिक धान में होता है और उसके बाद गन्ना में होता है। <clears throat> यानी अगर हमें जल संरक्षण करना है तो गन्ना की खेती को कम करना होगा। अब देखो, एक केजी चीनी के उत्पादन में लगभग पंद्रह सौ से लेकर के दो हज़ार लीटर पानी का खपत होता है, जो सबसे बड़ा इशू में से एक है। हम देश में बात करते हैं जल प्रबंधन का, और इतना गन पानी का यूज होता है पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार लीटर तक एक केजी गन्ना के उत्पादन में। भारत में गन्ना जो है महंगा होता है, इसी यही कारण है कि जो ब्राज़ील वगैरह का गन्ना वो सस्ता होता है, भारत का गन्ना महंगा होता है। तो ऐसे कंडीशन में ब्राज़ील के गन्ना से हमें फाइट करने के लिए हम क्या करते हैं, एक्सपोर्ट पे सब्सिडी देते हैं। भारत सरकार एक्सपोर्ट जो करती है गन्ना का या चीनी का जो एक्सपोर्ट करती है उस पर सब्सिडी देती है, क्योंकि हमारी गन्ना महंगा होता है, हमारी चीनी महंगी होती है। कुछ राज्य में गन्ना की उत्पादकता अधिक है तथा अन्य कृषि की उत्पादकता घट रही है। और कई सारे, जैसे हमने बताया था एग्रो क्लाइमेट जोन, तो कई जगह ऐसा है जहाँ पे पानी कम है, जैसे पंजाब वगैरह के क्षेत्र में पानी कम है फिर भी वहाँ पे गन्ना उगाया जाता है। इसी तरह से महाराष्ट्र वगैरह के क्षेत्र में जहाँ पानी की समस्या है फिर भी वहाँ पे गन्ना उगाया जाता है। तो इससे जल संकट बढ़ता है, पारिस्थितिकी संकट इससे काफ़ी बढ़ता है, तो इसको भी हमें देखने की ज़रूरत है। देखो, इसलिए नीति आयोग ने सजेस्ट किया था कि चालीस परसेंट गन्ना के क्षेत्र को भारत सरकार कम कर दें, और साथ ही साथ राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी में जो है गन्ना का जो ईख होता है, ईख का जो होता है उसको राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी के तहत जो है इथेनॉल बनाने के लिए यूज किया जा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ एफ आर ए जो है उचित और लाभकारी मूल्य क्या होता है उसका बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। एक बार खुद से पढ़ सकते हैं। एम वेंकैया नायडू जी का भारत के उपराष्ट्रपति का स्टेटमेंट है कि अंग्रेजी से आगे के भविष्य, तो एक बार खुद से देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्या होता है कि इस तरह का एडिटोरियल पढ़ोगे तो आपका माइंड बहुत ब्रॉड कर देता है, तो निश्चित तौर पे इसको आपको पढ़ना चाहिए। खास करके उपराष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का, प्रधानमंत्री का, ये सब जो एडिटोरियल आता है उसको निश्चित तौर पे पढ़ना चाहिए। कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार देख सकते हैं, वन टाइम देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। परीक्षण के लिए समुद्र में उतरा स्वदेशी निर्मित पहला विमान वाहक पोत वनडे एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गया। पहला विमान वाहक पोत का नाम क्या है? विक्रांत है, जो ऑलरेडी उतर चुका है। तो एक बार इसको देख सकते हैं, नाम जरूर याद रखना, विक्रांत।
देखो, दक्षिण चीन सागर में चार युद्धपोत भेजेगा भारत। इसको बोलते हैं दबाव की पॉलिटिक्स कहते हैं, या अगर वैश्विक संदर्भ में कहा जाता है तो इसको दबाव कूटनीति कहा जाता है। भारत के पे क्या करता था चीन, पहले दबाव कूटनीति का यूज करता था, अब चीन पे भारत भी इस तरह के कूटनीति का प्रयोग कर रहा है। दक्षिणी चीन सागर में भारत अपना युद्धपोत अगर भेज रहा है तो निश्चित तौर पे चीन पे इसका दबाव होगा। अब इसी तरह से इसको भी एक बार देख सकते हैं, भारत को वैक्सीन उत्पादन में मदद कर रहा है अमेरिका। अमेरिका इनिशियली भारत को कच्चा माल नहीं देता था। कच्चा माल जिसको हम एपीआई बोलते हैं, दवा बनाने के लिए जो कच्चा माल है वो उसका भारत में मैन्युफैक्चरिंग नहीं होता, बहुत कम होता है। तो ऐसी कंडीशन में हमें कच्चा माल की ज़रूरत थी। चीन के साथ हमारा लड़ाई चल रहा था, चीन हमें कच्चा माल नहीं दे रहा था, तो हम अमेरिका गए और भारत के विदेश मंत्री अमेरिका गए थे और उन्होंने कहा कि हमें कच्चा माल दीजिए, और निश्चित तौर पे वर्तमान में कच्चा माल अमेरिका भारत को दे रहा है। इसलिए वर्तमान में वैक्सीन की भारत में कोई समस्या नहीं दिख रही है, क्योंकि कच्चा माल पर्याप्त रूप से अमेरिका से आ रहा है। चलिए आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। एक बार इसको भी पढ़ सकते हैं, वायु प्रदूषण बढ़ाता है डिमेंशिया का खतरा, एक बार इसको देख सकते हैं। चलिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Please do like share and subscribe. Thank you.